विडियो शुकू परें, उसके पहले एक बहुती वार्थ पूंग जालता है, आजकाल सिख्क्य विख्माने के लिए, तौप चार्चेस, लेंग चार्चेस, अपर रेइस्टेशन शुल्ग के लाम पर खड़ी की जा रही है, आप सांधान रहें, हमेशा जाद रहें, सिख्क आजकाल सिख्क्य विख्माने के नाम पर नाजियानी, The Currency PTA, अपर The Currency PTA के एपलाई के लाम से, कोई भी पेसों की दिमान करता है, तब आप उन्द समझ जाए कि वाफाट है, सही सठीक और अभी जानकालिक लिए, आप The Currency PTA के सभी विज़े की, आईए, शुरू करते है आपका नाम क्या है? अशुक कुमार जी, कहां से आएं? मैं सर पंजाल से हैं, बला जोर से, जी, अच्छी है बुरी है बता दूँगा, पर ये मत पूछना कि क्यों बुरी है, ठीक है? कलेक्शन आपकी ठीक है, अच्छी भी नहीं है, बुरी भी नहीं है, ठीक है? इसमें हर सन का एक ही सिक्का रखो, बाकी खर्श कर दो, ठीक है? और इसमें यहां पर गवर्नर की सिगनेचर होती है, हर गवर्नर का एक नोट रखो, बाकी खर्श कर दो, ठीक है? ये 20 का नोट जिसमें लास्ट में 786 लिखा होता है यह नहीं बिखता है ठीक है बताइए क्या नाम आपका संजीब पुरुषाब क्या चाहते हैं मेर से कहां से हैं आप बच्पन से कलेक्शन कर रहे हैं वीडियो देखते हैं मेरे कितने वीडियो देख लिए वेलियो तो मैंने आपकी बहुत दिया वह मेरे नंबर वाले की नंबर वाले नंबर वाले देखना अबãy करदेजिए दोस्तों हमारी जो भी वीडियो आती है ले टेस्ट उस वीडियो को कापी कर करके और उसमें नीचे नंबर दे रहे हैं मैं आपको हजारों वाल बोल चुका हूँ कि हम नंबर नहीं देते हैं तो जो भी नंबर आपके पास है वह सारे राज ग्यानी के नाम से से रहें राज़ ग्यानी का नंबर आपके पास नहीं है यह मैंत दावburgrant आप कहे रहा हूं सर आप कलेक्शन करिए ठीक है कलेक्शन अच्छा है लेकिन यदि आपने किसी से बात करिए कि इसके आपको पंद्रा लाग दीस लाग है पचास लाग मिलेंगे तो विस्सा कुछ नहीं है यह सारे कॉमन कोईने कलेक्टे बले करने के लिए नजय करने के लिए कलेशन करों एंजय करो सच चलेगा सब कुछ अगर आपको बेचना तो सारा माल प्योपन नच्रुपे यह का नोट 155 उपैर में। 5 नॉपै छेई मिल जाएगा खरीदना है तो अभी देता हूं 16 उपैं मिल जाइगाू। इसे अच्छा बच्चे खर्ची कर लेगी है दोस्तों मैं आपको शेकड़ों बार बता चुका हूं नोट पर रबर नहीं लगाना है जैसे आपने रबर लगाया नोट खराब हो जाएगा यह रबर नहीं लगाना है अभी लगा दूँ की फेक दूँ है जब कामा नहीं चाहिए जी शाधे पांच रुपें बिख जाएगा पांच वला सिक्का अच पर अच वेशन दवी का सिक्का यह नहीं बिखेगा दस रुपेले पंद्रा लाइन और दस लाइन के यह नहीं बिखेंगे खर्च करना उनको के यहां तो कलेक्शन करियें यह खर्च करियें विखेंगे नहीं है यह वाले चार चार रुपे एंगे दो का सिक्का चार रुपे मिक्रा अगर आपके पद सौ क्लें गबाएं नहीं ह। बुराई इसमें सिक्क्य आप कर सकते हो इसमें के सिक्क्य अभी आपको मिलते हैं मार्चेट में सब्जी वाला दूध वाला कहीं भी जाते हैं। डो रुपए का सिक्क्य आपको दो रुपए में देगा। आप पचा सब्जी अलों से दिन भर कलेक्ट करते रहो शाम तक आपने आजार दोजार सिक्टे कर लिए आपकी चार आठाजार रुपे की कमाई हो गई करो मना थोड़ी है लेकिन जो ओर इंजल रेट है वो बताऊंगा में दो वाला सिक्का है साड़े तीन रुपे चार रु जी क्या ला है आप जो अपनी खार रहे है अपर को वेश्णी दोरी के शिक्के इंध्रागांदी का सक्के तो मना करें मिंने मैं यह पन्या कहं से लाया आप आप करेंग था अच्छी है बहुत पन्या यहिए से खरी दिए कहीं से हat यह जो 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 तो इसके लिए रखती है बहुत अच्छी है क्वालेटी घ्टी भी अच्छी है उसके पच्छास्य हैं आपने जो जो किसके बताए ता गेंडे वाले सिह कहा हता है दिए गेंडे वाला 1993 हेंदराबाद मिंटे ही वेल्यूबल है बाकि सारे कामन है नहीं तो ऐसा नहीं हो सकता ना कि बोले में तो पड़ी लिखी नहीं हो तो मेरे को आप बता दो तो मैं तो इतनी बारिकी से सब और आपके इसको कॉलेक्षण करो नहीं लेगा लेकिन अगर आप इसको कलेक्ट करोगे तो यह सिक्क्क आपके आपके अभी मान लो हूं ने 200 रुपे चारी मिल जाएंगे लेकिन अगर आपने इसको रखा समभाल के 10 साल बाद तो नशकता है इसके आपको 1000 रुपे मिल जाएं भस कीमत होती है इससे ज्यादा नहीं है यह रखी है आप सारे सिक्षिए जो एक रुपे के सिक्षिए के बता रही है वह इसका क्या रही है 2004 का क्रास कॉइन का अभी 2000 रुपे से उपर वेल्य हो गई है दाए जार रुपे के आसपास थेंक यू आप जानना चाहते हैं अपने चिक्कों की सही कीमत यह फिर बेचना चाहते हैं सीधे मुझसे बात करें पर यह फिर वीडियो काली टाक्टू राज ग्यानी लिंग पर क्लिक करें और बुग करें अपना काल अभी और हां अप्राड यह कापर निकल के में अपकों दस्यों बार बता चुक आँ कि हर कोईन का मेटल अलग-अलग होता है कोई फ् conviction अचर्छित क्हılophone के लिद देंट लगते और उनकी कंडिशन खराब हो जाती है वेल्यू डाउन हो जाती है हर एक मेटल का सिक्का अलग-अलग जरूर होना चाहिए यह सारे यह से जब आप मिक्स करके लाओगे न यह तो महासिया तक आने में इनकी वेल्यू दस परशंड तो कम हो गए ऐसा नहीं करना ह देंट लाना है हमारे पास इतना टाइम नहीं होता है कि हम आपके सिक्के को अलग-अलग करें चांटें फिर देखिएं अगली बार आप जरूर ध्यान लखिए क्या करना चाहते सार आप इनको तो यह तो बहुत अच्छे से किया आपकी कहीं पर भी सेल हो जाएंगे आप देखे क्यों मेरे पास इतनी देख एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दैस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंदरा सोला सतरा अटरा गुनिस बीस तो इसके आपको कम से कम चौदा हजार हो के मिलना चाहिए एक में मेरे को बारी काउंटर इसने दो चाहां में जो सिक्के हैं उसका मैं को दो जार बताया कई तो मैं बोलतो रहा हूं कि कम से कम 14,000 बिलना चाहिए जो दो जाग जन बताया वह वह सही बताया आप दो ना सही बताया दे दीजिए आप क्योंकि यह सारे से अच्छे हैं आपके सारे ओरिजिनल हैं अब इसमें क्या होता है कि मिंट वाइज और येर वाइज कलेक्शन होत बिंदी वाला तो उसका मार्केट में आपको मिलेगा 1100 रुपए मैं आपको दूगा 200 रुपए क्योंकि मेरे कलेक्शन में वह क्वाइन की जरुवत दे अब हैं अब हैं अच्छे सिक्खें आपके यह डुप्लिकेट हैं कभी आप किसी किया जाओ मैं सरब आपको इतना ग अगर कोई चीज करते हैं उसमें चार वाते झार अच्छी कर दी लेकिन साथ में खराब भी कर दी तो मारी लेवल उपर से नीची हो जाएगी आप किसी दुखांदार को यह सारे शिक्खे दोगे तो सो समझे गा यह तो अनाड़ी आदमी है इसको लूत ले फिर आपको 2000 तो वह चैलकुलेशन करके बोलेगा ये सारे ये व्यापार का तरीका है तो ये व्यापबार का तरीका है आपको गाइट करना ताकि आप जिंदगी पर सही काम कर पाओ में रहूं नहीं रहूं लेकिन मेरे वीडियो के माध्यम से यहां आपको जो ग्यान दिया मैंने आप आगे बढ़ा होगे उसकी वयाद से से को लोगा का फायदा हो मेरा उद्देश यह इतना है कम से कम 14 जादा से जादा 30 है इसके बीच में कितने सिखें पांच पहले होते है अगर उसमें 840 का विलियम का निकल गया तो यह की सिखका 10 लाक रूपे का है इस त्युक्ष विलियम का होगा तो 10 लाक रूपे का सिखका है ना फिर अब आप आदमी आपको इसके 5500 देदेगा उसमें 840 भी ले लेगा तो आप तो खुश आपको इंस्टेगराम के नियुक्रेम है। आपने लाएं अप्रतों के शुक्री यहां मिलें सकता थाता है शुक्रीक आपका सिस्ट्रबाइlee समेड बाएं संपोर आतने स마डीतव मुध्यार काम है छी शुक्रीयां Report बाहसे मीमना चाहनम आपके आपको देखकर सर अब कलेक्षिन के हम तैयारी करेंगे अगली बार मिलना हुआ तो हम फुल तैयारी के साथ आपके पासे हैं यह आपके ओरिजन शिक्के हैं और कम से कम यह तो कलेक्षिन हैं ही सही आपको जबाल नेहरू का एक रुपे का सिora क्या कीमत रखता है वेश्चे तो मैं आपको पहले भी बताचुका हूँ लेकिन एक बार आपको याद दिला दूं की एक रुपे का यह टोपी वाला जो जबाल नेहरू का सिर्त यह यह कामन सिर्क का नहीं है मतलग इसमें rare सिक्के भी होते हैं यदि ये सिक्का आपके पास noida mint का है तो इसकी कीमत आपको लगबग 2000 रुपे मिल सकती है नोईडा मिंट के जवाला नहरू के एक शिक्के का मार्केट वेल्यू हो गया है 2000 रुपे आपके पास कलेक्शन में जितने भी जवाला नहरू के टोपी वाले सिक्के हैं उनमें चेक करिए एक अच्छी क्वालेटी का मेंगनी फायर लीजिए उससे चेक कीजिए तो जो मिंट मार्क है वो एकदम डार्ट होना चाहिए गोल तो वो नोईडा होता है यदि हलके से भी कोने निकले हुए है तो वो बंबे मिंट मार्क होता है यदि जवाला नेरू का नोईडा मिंट मार्क है तो वो वेल्यूबल कोई होता है कर दो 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 कर